आज देश के अंदर आम आदमी पार्टी कैसा मुद्धा बन चुकी है जिसको बीजेपी या कॉंगर्स के खेमे वाले भुनाने की कोशच में जरूर दिखाई देते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि नहीं नहीं आई हुई पार्टी उनकी पार्टी को टक कर देने का काम कर रही है ऐसी बीच में कई सारे बार हमने ये देखाई कि CDI और ED के तरफ से कारवाई जो है वो आम आदमी पार्टी के उपर होती रही है जिनका विरोध करते हुए आम आदमी पार्टी ने अपनी तरफ से लगातार इस बात को लेकर के चर्चा की और कहा है कि चाहे कुछ भी हो लेकिन हमने कुछ नहीं किया हम राश्ट्री पार्टी बन चुके हैं इसी वज़े से मोधी खेमा और कॉंग्रिस का खेमा जो है वह डरा हुआ है और यही वज़े है कि वह हमारे उपर इस तरीके की कारवाई करबारे इस कारवाई में कितना दम है कितना दम नहीं है वो तो आने वाला समय देखिए बताएगा लेकिन आज के इस खास प्रोग्र को में जाने के लिए देखिए मारी एक खास लखो सभी पत्रकार बंधूं को नमश्कार छे मई को दिल्ली की अदालत ने जो आदेश पारित किया उस आदेश के आने के बाद पूरी दुनिया के सामने मन गढ़ंत तथा कथित हवा हवाई शराब घोटाले का सच सामने आ गया है और पूरी दुनिया को ये सच्चाई पता चल गई है कि दरसल सराब घोटाले जैसी कोई चीज थी ही नहीं सराब घोटाले के नाम पर भारती जनता पार्टी ने पीमो ने नरेंद्र मोदी जी ने अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ एक गहरी साजिस रची उनकी छवी को खराब करने की एक गहरी साजिस रची आम आदमी पाटी की छवी को खराब करने की एक गहरी साजिस रजी क्योंकि सराब घोटाला जैसी कोई चीज नहीं हुई एक फिल्म का गाना था बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको हवा हवाई कल से भाजपाईयों से जो भी पूछा जा रहा है भाजपाई कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा में एक घोटाले की बात करते थे हवा में एक जाच की बात करते थे E.D. ने C.B.I. ने जो जाच सुरू की उस जाच में कहा ये तो सो करोड़ रुपए की रिश्वत ली गई है पहले E.D. C.B.I. ने मान लिया 70 करोड की कोई जानकारी हमारे पास नहीं 70 करोड का तो कोई सबूत ही नहीं 30 करोड का सबूत है ऐसा एक जुटा प्रचार और जुटी जानकारी उन्होंने अपनी चार सीट में रखी ये कहा कि राजेस जोसी नाम के एक वेंडर को साउथ के कुछ लिगकर व्यापारियों ने 30 करोन की रिश्वत दी वो 30 करोन रूपए राजेस जोसी के माध्यम से गोवा चुनाओं में खर्च किए गये राजेश जोसी के माध्यम से गोवा चुनाओं में 30 करोड रुपए खर्च किये गए पिछले 6 महिने से पूरी की पूरी EDCBI पूरा का पूरा विभाग नरंदर मोदीजी ने का जाओ गोवा जाओ गोवा जाज करो जाज करो विचारे EDCBI आले क्या करते हैं दिन रात गोवा में लगे हुए हैं इससे पूछो उससे पूछो इसको पकड़ो उसको जेल में डालो इसको हड़काओ उसको धमकाओ सारी जाज कर ली EDCBI ने सारी जाज कर ली उसके बाद ED वालों ने कहा साहब कुल 19 लाख रुपए कैस में खर्च हुआ है दुनिया की सबसे इमानदार पार्टी है आम आदमी पार्टी जो एक विधान सभा के प्रदेश के चुनाओं में मात्र 19 लाख रुपए कैस में खर्च करती है मैं नहीं ED और CBI कह रही है ED और CBI कह रही है 19 लाख रुपए मात्र खर्च किये गए कोट ने पूछा भाई आप ये 30 करोन का आरोप कैसे लगा रहे हैं कहते कोई सबूत नहीं कोट ने का कोई सबूत नहीं तो गिरिफ्तार करके क्यों रखा है ये तो आपकी जाची फर्दी है बेबुनियाद है निराधार है इसमें तो कोई तथ्थ नहीं कोई प्रमार नहीं और इसके आधार पर राजेश जोसी और गौतम मलहुत्रा को कोट ने जमानत दे दी ये कहते हुए कि सराब घोटाले में किसी भी प्रकार का कोई साख्षे कोई तथ्थे कोई प्रमार इडी के पास नहीं है इसके बाद भारती जंता पार्टी के अंदर भारत के प्रहान मंत्री नरेंदर मोधी के अंदर अगर जरासी भी शर्म है तो चुल्लू भर पानी में नाक रगड के पूरे देश से माफी माँगनी चाहिए अर्विंद केद्रिवाल से माफी माँगनी चाहिए आम आदमी पार्टी से माफी माँगनी चाहिए और ये हवा हवाई छूटा मन गलंद जो घोटाला खड़ा किया गया इस घोटाले को खड़ा करने वालों के खिलाफ सखत कारवाई होनी चाहिए एक ऐसी जाँच आप कर रहे हैं जिसका न सिर है न पाउ है पहले दिन से हम लोग कह रहे हैं सराब घोटाला जूट का एक पुलिंदा है बेबुनियाद है इसमें कोई तत्थ नहीं कोई प्रमार नहीं लेकिन प्रमार जुटाने के लिए दवाव बनाया गया पीमो की ओर से प्रमार जुटाने के लिए जबरदस्ती एडी पर दवाव बनाया गया प्रधान मंत्री के द्वारा नरेंद्र मोदी के द्वारा भारती जनता पार्टी के द्वारा कि अरे केजरिवाल की छवी खराब करो कहीं से भी पकड़ो सबको गिरिफ्तार करो आमा आदमी पार्टी की चवी खराब करो इनके नेताओं की चवी खराब करो तो क्या क्या किया इसके लिए एक चंदन रेड़ी नाम के वेक्ति को पकड़ा उसको मारा पीटा दोनों कंपटी फार दी उसकी बोले लिखे बैयान कह रहा हूँ कनपटी फारदी दोंगो हाई कोर्ट में उसने केस किया अपनी मेडिकल डिपोर्ट लगाई समीर महंद्रू ने कोर्ट पे का साथ हमसे जबरन जबरदस्ती बैयान लिया आईडी ने अरुन पिल्ले ने कोट पेका साब हमसे गलत जबरदस्ती बयान लिया इतना ही नहीं कितनी जूटी कहानिया और कैसे चीखते थे नाचते थे भाजपाई ऐसे लगता था टीवी फार के बाहर निकल जाएंगे मनीज स्वधिया ने 14 फोन तोड़ दिया मनीज स्वधिया ने 14 फोन तोड़ दिया हमें तो डर लगता था कि भाजपाई कहीं पगला के स्क्रीन फार के लग बाहर निकल जाएं टीवी से इतना तेज चीखते चिलाते थे मैंने सारे साच रखे कि 14 के 14 फोन जिंदा है हुज उर्ट चल रहे हैं और देखिए ED के जूट का कुलिंदा साथ फोन तो ED और CBI वालों के पास पाँच फोन तो ED और CBI वालों के पास ही है चारीडी के पास है, एक मुपक्रा की सब चल रहे हैं, सारे फोन चल रहे हैं के रहे हैं कि रहे हैं 4 फोन तोर दिया मनी से सो दिया पी improved manager。 मैंने कि छीकते थे बाज़पाई, बातो चिलाते थे है फिर क्या कहा संजे सिंग का नाम है चार सीट में संजे सिंग का नाम है चार सीट में ED सब को नोटीस भेजती है मैंने खुद ED वालों को नोटीस भेजा मान हानी का मैंने का बता क्या इसकी सच्चा है तो लिखके उन्होंने गलती मानी बुले लिखना था राहूल सिंग लिख दिया संजे सिंग मैंने का बे इमानो कभी नीरो मोधी के जगा नरंदर मोधी लिख दिया तो बड़ी मुस्किल हो जाएगी तबी ललित मोधी की जगा नरंदर मोधी लिख दिया तो क्या होगा ऐसे मत करो इतना जूट मत करो मालू में मोधी का दबाओ है मालू में भाजपा का दबाओ है मालू में पीमो कारेले का तुम्हारा इक पर दबाओ है लेकिन ऐसे बदनाम करोगे किसी को भी ऐसे हवा हवाई जूट बोलोगे तो इसलिए पूरी की पूरी भारती जन्ता पार्टी को इस देश के लोगों से आम आदमी पार्टी के एक एक कारे करता से नाप रगड के माफी मांगनी चाहिए जिन लोगों ने जूटे आरोप लगाए जूटे बयान बाज़िया की जूटे तरीके से आम आदमी पार्टी को बदनाम करने की कोसिस की उन सब को माफी मांगनी चाहिए और साथ ही साथ देश के प्रधान मंतरी को स्तारविनिक रूप से सामने आके इस जो साजिस के पीछे इस गहरी साजिस के पीछे जो उनका और उनके दफ्तर का हाथ है उनको भी माफी मांगनी चाहिए सराब गोटाला सराब गोटाला बिना मतलब कोई सबूत नहीं कोई आधार नहीं और वैं जिस राजेस जोसी के नाम पे तुमने कहा कि तीस करोड रुपए इसको रिश्वत दी गही और इसने गोवा के चुनाओं में लगाया कोट में एक साक्ष एक सबूत इडी नहीं प्रस्तुत कर पाई गोतम मलोतरा के खिलाब जो आरोप लगे एक साक्ष और सबूत प्रस्तुत नहीं कर पाई इसका मतलब क्या है किसी को भी चौराहे से पकड़ो चार तमाचे मारो किसी को को तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम देखेंगे किसी को को तेरे बुदुर्ग माबाप की हम ऐसी तैसी कर देंगे किसी को को तेरा हम व्यापार चोपट कर देंगे और उससे कुछ भी बयान लिखवा लो कोई सच्चाई नहीं कोई प्रमार नहीं तो इसलिए भारती जनता पार्टी का ये काला चेहरा भारती जनता पार्टी की ये गहरी साजिस छे माई को मानी कोट के आदेश के बार पूरे देश के सामने आ गई है और ये सच भी पूरे देश के सामने आ गया है कि अरविंद केजरिवाल एक कटर इमानदार नेता है आमादनी पार्टी एक कटर इमानदार पार्टी है और इसके किसी भी व्यक्ति को बदनाम करने में जूटे आरोप लगाने में चाहे मोधी जी हो चाहे भारती जनता पार्टी हो चाहे पूरी की पूरी इनका तंत्र हो कोई भी सफल नहीं होगा ED हो CBI हो कोई भी सफल नहीं होगा क्योंकि जूट जूट होता है सच सच होता है जैहिन सत्यमियो जैते और ये सब कुछ इसलिए हुआ कि एक कहवत है हमारे यहां कि सावन के अंधे को सब कुछ हरा हरा नजर आता है सुने होगी एक कहवत आपने तो जिस पार्टी का रास्टिय द्यक्ष रच्छा सौदे में रिश्वत ठाते हुए सजा पा चुका हो जो पार्टी शहीदों के ताबुत में घोटाला करती हो जो पार्टी ब्याकम घोटाला करती हो जो पार्टी रेड़ी ब्रदर्स और यदरप्पा के जैसे माइनिंग घोटाले करती हो जो पार्टी अडानी के चर्णों में बैठ कर लाखो करोर का घोटाला करती हो जिस पार्टी के बारे में करनाटक के गली-गली में महले महले में गाउं गाउं में किसी भी बच्चे से पूछो भारती जन्ता पार्टी लोग कहते हैं 40% कमिशन वाली पार्टी करनाटक में गाउं गाउं में पूछो भारती जन्ता पार्टी लोग कहते हैं 40% कमिशन वाली पार्टी तो जिन भाजपाईयों के दिमाग में दिन रात घोटाला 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 चलता रहता है उनको तो सावन को के अंधे को सब कुछ हरा हरा नजर आता है उन्होंने ये पूरी कहानी रची थी लेकिन इसका पूरा सच, पूरा साक्ष, पूरा प्रमार अब देश के सामने आ गया है और मैं फिर दोर आ रहा हूं कि प्रधानमंती नरेंदर मोदी को भारती जंता पार्टी को चुलू भर पानी लेके नाक रगड के पूरे देश से आ मैं समझता हूं कि ये जो आदेश है छे मई का कोट का आदेश ये निश्चित रूप से आने वाले केस में भी इसकी सच्चाई माननी है जो हमारे अधिवक्तागर्ण है वो रखेंगे और निश्चित रूप से नियायले इसका संग्यान लेगा अब फिर मैं उन्हीं चीजों को दोहराओंगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा मैं तो कह रहा हूं कि भाजपाई कल से क्यों गाना गा रहे हैं कि कहते हैं मुझको हवा हवाई कहां गए जो पूरे के पूरे आरोब पोर्ट में ध्वस्त हो गए एक सबूत एक प्रमार नहीं मिला तो अब मुझ लाने के लिए खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे टाइप भाजपा कुछ भी बोलती रहें कहा था ना चीख के चोदा फोन तोड़ दिये मनी से सौदिया ला मैंने सारे साथ च्रक्थे तो भाजपाईयों को माफी नहीं मांगनी चाहिए इसके लिए कहा गो आके चुनाओं में पैसे लग ला तो इसके लिए भाजपाईयों को माफी मांगनी चाहिए जितने जूट होना मेरे मेरे खिलाब बोला खोदेडी ने कह दिया गलती हो गई गलती से नाम लिख दिया तो इसलिए मैं कहते हूं गंदी राजनीती करो इतनी घट्या अब दिकत क्या है कि गुजरात में शरा घटाला होता है नकली शराप पी के लोग मर जाते हैं यही सब करते हैं भाजपाई तो उनको यही लगा होगा कि आदमी पार्टी पे एक मन गढ़न थावा हवाई खयाली पुला घटाला बना तो बना दिया उन्होंने खयाली पुला घटाला बहुत बदर देखे ऐसा है कि करनाटक में हम अपना चुनाव लड़ रहे हैं और पार्टी का संगठन वहाँ पर करनाटक के अंदर हमारी नेताओं ने केदरी ने पर किसी भी पार्टी को हम रास्ट्रिय दल हैं कहीं भी चुनाव लड़ेंगे देखो ऐसा है कि यह तो कांग्रेसियों से आप पूछिए और जो लोग बयान दे रहे हैं वो अपने रास्ट्रिय देख्ष के भी बयान से सामत नहीं है जो लोग बयान दे रहे हैं जिनका नाम आपने लिया माकन जी का उनके बीजेपी से क्या रिस्ते हैं क्यों नहीं वो आडानी के जेपीसी की मांग पर बोलते क्यों नहीं वो तेरा सो करोन के प्रदान मंत्री के बंगले पर नहीं बोलते क्यों वो क्यों नहीं वो आठ हजार चार सो के हवाई जहाद पर बोलते माक जारी इस बायार ने ये तो साबित कर दिया है कि आम आदमी पार्टी चुप नहीं बैठने वाला हैं बहराल हमारे आज के इस खास प्रोग्राम को देखने के बाद वाप लोग के क्या तरक है कमेंट बॉक्स में बताईएगा आप एक लिए बस इतना ही देश तुनें तुने बढ़ी खाब लोगले विक्तिरियो नेक्स नाइन्योस पॉलिटकल बाइट